देखो provident fund जो है इसके अंदर दो कॉन्सेप्ट है हमारा। सबसे पहले तो हम provident fund क्या होता है उसके बाद देखेंगे रिकॉग्नाइज provident fund क्या है और अनरिकॉग्नाइज provident fund क्या है। provident fund बेसिकली होता क्या है, मान लो कोई भी कंपनी एक्स वाई जेड लिमिटेड एक कंपनी है और इस कंपनी के जो एम्प्लॉई है, मान लेते हैं मिस्टर एक्स, ये यहाँ पे जॉब करेगा। तो जॉब करने के बाद जो कंपनी है, कंपनी ने मिस्टर एक्स को उसका सैलरी बताया होगा कितने सैलरी है नहीं है। तो मिस्टर एक्स को जो बताया गया सपोज टेन थाउजेंड रुपीज सैलरी बताया गया आपको मिलेगा, लेकिन जब सैलरी रिसीव करने का टाइम आया तो इसको एक हजार रुपए इसके सैलरी में से काट लिया गया और इसको नौ हजार दे दिए गए। कंपनी से अपने उसके एम्प्लॉय ने पूछा कि मेरे, आ, मेरे सैलरी क्यों काटा गया? कंपनी ने बोला मेरी मजबूरी है कि मैं आप लोगों के सैलरी में से कुछ पैसे काटूं, क्योंकि provident fund एक्ट, जो provident fund एक्ट 1952 है, जिस तरीके से मेरे मजबूरी था कि मैं बोनस दूं, कंपल्सन था, जिस तरीके से मेरे ऊपर कंपल्सन था कि मैं आपको ग्रेजुटी दूं, ऐसे ही मेरे ऊपर कंपल्सन है कि अगर कोई एम्प्लॉई आपके पास जॉब करे जहां पे 20 और मोर पर्सन होगा, उनके सैलरी में से कुछ पैसे काट लो और फिर दो उसे, क्योंकि एक टाइम ऐसा आएगा जब वो एम्प्लॉई आपके साथ हमेशा रहेगा तो, लेकिन वो जब ओल्ड एज में चला जाएगा तो फिर उसके पास कोई सहारा नहीं होगा उस टाइम पे, तो जो पैसे आपने काट काट के बचाए वो उस टाइम उसके काम आएगा। ऑल्दो इस एम्प्लॉय के पास ऑप्शन है कि ये पैसे निकाल सकता है यहाँ से, लेकिन निकालने के लिए भी इसे एक वैलिड रीजन देना पड़ता है वहां पे निकालने के लिए, कि जैसे कि मान लो घर बनवाना है या फिर मैरिज करनी है डॉटर की, इस तरीके से वैलिड रीजन देना पड़ेगा। तो एक्स के सैलरी में से कंपनी का कंपल्सन है, क्योंकि कंपनी को ऊपर कंपनी लॉ तो है ही है, और भी बहुत सारे लॉ है जो कि कंपनी के ऊपर ध्यान रखता है। तो 1952 provident fund एक्ट ये कहता है भाई कंपनी जो कोई भी एम्प्लॉई आए उस एम्प्लॉई के सैलरी को पूरा मत देना, उसमें से कुछ पार्ट काट लेना। कंपनी ने बोला कोई दिक्कत नहीं है, मैं तो काट लूंगा। इसका कितना काट लिया, 10, कुछ भी हो सकता है, 10 हो सकता है, 12 हो सकता है, 15 हो सकता है। कई बार तो एम्प्लॉय बोलता है जी मेरी पूरी सैलरी रख लो आप, क्योंकि उसके और अदर इनकम का सोर्स है, वो वहां से चलाता है। तो कितना भी यहाँ पे 10% काट लिया। फिर 1952 बोलता है ये पैसे हमारे पास जमा कराओ, और अपने पॉकेट से भी सेम अमाउंट मिलाओ, यानी पहले महीने की सैलरी में से हजार काटे तो आप दो हजार जमा करवाओ मेरे पास। इसका मतलब यहाँ एम्प्लॉय का बेनिफिट है, जितने पैसे कट रहा है वो तो जमा हो ही रहा है, और कुछ और पैसे जितने कट गए हैं उतने और मिला के यहाँ जमा करवा दिया। लेकिन अगर कोई एम्प्लॉय जो है वो कहता है मेरी पूरी की पूरी सैलरी रख लो, तो क्या मालिक भी पूरा ही मिलाएगा? नहीं, इस पे भी कंडीशन लगाया हुआ है कि 12% मैक्सिमम होता है, इससे ज्यादा वो नहीं मिलाएगा, उससे कम डिपेंड करते हैं। तो एक्स वाई जेड लिमिटेड के ऊपर बाउंडेशन है, इसकी सैलरी में से कुछ पैसे काटे और काट के अपने पास रख लिया, जमा करवा दे। जमा करवा दे कहां पे? provident fund डिपार्टमेंट में। provident fund डिपार्टमेंट में, जो कि मैं दिल्ली के अंदर बताऊं तो पहले यहाँ पे था अशोक विहार में, यहाँ से शिफ्ट हो गया मिंटो रोड पे चले गया है ये, तो वहां पे शिफ्ट हो गया ईपीएफ का, और कुछ शिफ्ट हो गया गुड़गांव में। अब ये कौन से कंपनी, एवरी कंपनी के ऊपर ये एप्लीकेबल होता है जहां पे 20 परसेंट है, वो सारी चीजें आपके लॉ के अंदर आप देखोगे एम्प्लॉय provident fund act 1952 में इसके 2000 जमा हो गए। अब ये provident fund डिपार्टमेंट वाला इसके पैसे को मैनेज करता रहेगा और इस पीएफ के पैसे पे इंटरेस्ट भी देगा, इंटरेस्ट भी देगा। यानी एम्प्लॉय का एक तो अब मेरे पैसे जमा हो रहे हैं, ठीक, मालिक भी उतना मिला रहा है वो बेनिफिट, और जो मैं रख रहा हूं उसके ऊपर ब्याज भी मिल रहा है। तो सोचो अगर ऐसे ऐसे कर करके देखा जाए तो लास्ट में 50-60 साल, 30-40 साल के बाद जब ये जॉब वहां से छोड़ेगा तो वहां से कितना हैवी अमाउंट मिलेगा, जिससे ये आराम से कोई काम कर सकता है। तो ये गवर्नमेंट में भी होता है और ये प्राइवेट में भी होता है, दोनों जगह पे है। लेकिन कोई कंपनी ऐसा कंपनी होता है जिसने कि income tax में अपने आप को रजिस्ट्रेशन, मतलब income tax ऑफिसर जो होता है वो इसको रजिस्ट्रेशन नहीं करता, उसने अपने आप को रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया। हाँ, पीएफ लगेगा, एक्ट उसके ऊपर एप्लीकेबल है, लेकिन income tax में अगर उस वो रिकॉग्नाइज रजिस्ट्रेशन करवा लेता है कि जी हमारे ऊपर पीएफ एक्ट लगता है, ऐसे ऐसे हम सारा काम करते हैं, तो वो तो हो जाएगा हमारा रिकॉग्नाइज provident fund के अंडर। जिसने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया वो हो जाएगा अनरिकॉग्नाइज। तो कुछ कंपनी वो है जो income tax को इंटीमेट करते हैं, जी हमारे ऊपर provident fund लगता है, हम रिकॉग्नाइज बनना चाहते हैं, तो income tax बोलता है ठीक है, तो उसको रिकॉग्नाइज provident fund के हिसाब से उसके लिए एग्जेम्पशन या आपका जो भी लिमिट दिया हुआ है उसके हिसाब से है। लेकिन कुछ एम्प्लॉय बोलते हैं जी हम तो रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे, हम पेड कर रहे हैं, आप जैसे करना है, तो वहां के एम्प्लॉय को बोला जाएगा आपके ऊपर अनरिकॉग्नाइज provident fund एप्लीकेबल होगा। तो सबसे पहले तो provident fund क्या है, एक कंपनी का कोई फायदा नहीं है, कंपनी काम करवा रही है आपसे, वही तो फायदा है उसका।
कंपनी को कुछ फायदा होता
तो कंपनी काम भी करवा रही है और कई एम्प्लॉय जो होते हैं, अब ऐसा नहीं है कि आपने एक्स वाई जेड के बाद मान लो पी क्यू आर में चले जाते हो, इस कंपनी को छोड़ा, पीक्यूआर में चले गए, तो यहाँ के तो पीएफ के पैसे हैं, तो ये पीएफ का पैसा आपका ट्रांसफर हो जाएगा पीक्यूआर के साथ। हर एम्प्लॉय को एक एम्प्लॉय कोड दिया जाता है, यानी आप जॉब को चेंज भी कर लेते हो तो आपका पैसा डूबेगा नहीं, वो पैसा शिफ्ट हो जाएगा दूसरे जगह पे। तो ये सेंट्रलाइज पहले नहीं हुआ करता था, अब ये हो जाता है आपका। अगर पीक्यूआर भी हमें समझ में नहीं आता, एक्स वाई जेड, अगर, अ, P Q R X Y Z कोई भी समझ में नहीं आ रहा, एबीसी लिमिटेड कोई है दूसरी कंपनी, वहां भी जा रहे हैं तो वहां का पैसा वहां ट्रांसफर हमारा हो जाएगा। तो इसके अंदर बेसिकली आपका क्या है, एक है और भी provident fund, लेकिन एक रिकॉग्नाइज provident fund, एक अनरिकॉग्नाइज provident fund. Provident fund क्या है, मालिक पैसा देगा, तो मालिक अपने जेब से ये वाला जो आपको पैसा मिल रहा है हजार रुपए, ये तो आपके अपने पैसे ही हैं, इसके बारे में कुछ नहीं बोलता लॉ। लॉ बोलता है ये आपके पैसे, तो इस पे क्या टैक्स, इसमें सैलरी में तो जोड़ ही रहा हूं मैं आपकी। इस एम्प्लॉय की सैलरी पता है कितनी मानूंगा, दस हजार, मैं नौ हजार नहीं मानूंगा। क्यों? क्योंकि ये भी इसी का ही मिलेगा आज नहीं तो कल। लेकिन जो मालिक ने अपने पॉकेट से हजार रुपए मिला दिए, इसका क्या, इसका तो कोई हिसाब किताब नहीं है। तो इसका कितना पार्ट आपके सैलरी में जुड़ेगा और कितना पार्ट आपके सैलरी में नहीं जुड़ेगा, ये सीखेंगे हम provident fund के अंदर। साथ के साथ इंटरेस्ट जो मिल रहा है वो भी तो आपको मिल ही रहा है बेनिफिट, उस इंटरेस्ट का क्या करेंगे। तो यहाँ पे हमारा कॉन्सेप्ट रहेगा दो, हमारे दो पर्सन के अगर कोई भी एम्प्लॉय को provident fund मिलता है तो दो लोगों का कंट्रीब्यूशन होता है, एक खुद का एक एम्प्लॉयर का। खुद वाले का हिसाब किताब नहीं लगाया जाएगा क्योंकि वो तो मेरे सैलरी में टैक्सेबल ही हो जाएगा, क्योंकि मैं जब इसकी सैलरी निकालूंगा तो दस हजार मल्टीप्लाई ट्वेल्व करूंगा ना, तो एक लाख बीस हजार, और मैं बोलूं पीएफ का भी पैसा और ले लो हजार रुपए मल्टीप्लाई ट्वेल्व, तो डबल टैक्सेशन नहीं हो गया। पहले एक बार जोड़ ही लिया फिर आप जोड़ रहे हो तो वो गलत हो जाएगा। कौन सा नहीं जुड़ा? ऑनर वाला, ऑनर के पास जो जमा करवाया, ऑनर ने अपने पॉकेट से डाला है, तो इसके अंदर जो ऑनर का अपने पॉकेट से डाला गया उसका हिसाब किताब लगाएंगे और उस पर जो ब्याज मिलेगा उसका हिसाब किताब लगाएंगे। और हमारे पास इसके अंदर क्या-क्या रूल एंड रेगुलेशन है वो देखेंगे, और इस वाले कॉन्सेप्ट में क्या रूल एंड रेगुलेशन है वो देखेंगे। पैसा जब कट रहा है तभी हमारे सैलरी में टैक्सेबल हो जाएगा, या जब पैसे को निकालने जाएंगे तब हमारे सैलरी में टैक्सेबल होगा, वो अलग-अलग कंडीशन इस कॉन्सेप्ट के अंदर हम देखेंगे। तो दो पार्ट है, इसको मैं अब शॉर्ट फॉर्म में आज के बाद बोलूंगा आरपीएफ, इसको यूआरपीएफ। तो आरपीएफ और भी हमारे सिलेबस में है, एसपीएफ है हमारा, स्टैच्यूटरी provident fund है, और भी है, पीपीएफ भी है, पब्लिक provident fund, बहुत सारे हैं, लेकिन मेन आपके सिलेबस में ये दो है, उसको बस मुझे रीड करके बताना है, अगर ये आया तो ये करेंगे। तो पीएफ का कॉन्सेप्ट जो है।